हेलो दोस्तो हमारे स्फ क्लासे चैनल में आपका स्वागत है आज हम जूग्रोफी के चप्टर नमबर वन से भारत संसाधन उप्योग क्लास टेंथ के से अब्जेक्टिव तीस प्रशनला हैं जो आपके एक्जाम के लिए बहुत मतो पूर्ण होगा इसी सोनों से पहले जुर में बनते हैं ओप्शन ए है जीमर्माइन, बी माल्थस, सी डार्विन, डी इरेटा अस्थनीच इसमें दोस्तो आपका एंस्वर हो जाएगा जीमर्माइन अब चलते हैं क्वेश्चन नमबर दो की तरफ क्वेश्चन नमबर दो है कोईला किस परकार का संसाधन है इसमें दोस्तो आपका एंस्वर हो जाएगा अब चलते हैं क्वेश्चन नमबर दो की तरफ Question number 3 है पारकिर्तिक संपदाओं में किसका भंडार सिमित है Option A है कोईला, B, हवा, C, मिर्टी, D, सोर सकती इसमें दास्त तो आपका एंसर हो जाएगा A, कोईला, कोईला का भंडार दो तो सिमित है अब चलते Question number 4 की तरफ Question number 4 है सोर उर्जा कोईल सा संसादन है A, मानोक्रित, B, पुनापरती योग्य, C, अजयव, D, चकरिय इसमें दोस्तो आपका एंसर हो जाएगा B, पुनापरती योग्य अब चलते Question number 5 की तरफ Question number 5 है कोईल अजयव संसादन नहीं है A, बनस्पति, B, चटाने, C, खनीज, D, धातु इसमें दोस्तो आपका एंसर हो जाएगा A, बनस्पति, अब चलते है Question number 6 की तरफ Question number 6 है तर्ट रेखा से कितने किलो मीटर खेत्र सी मा अपवर्जक आर्थिक खेत्र कालाते है A, 100 NM B, 200 NM C, 1,500 NM D, 2800 NM इसमें दोस्तो आपका एंसर हो जाएगा B, 200 NM अब चलते है Question number 7 की तरफ Question number 7 है समुंदरी खेत्र में राजन्यतिक सी मा के कितने किलो मीटर खेत्र तक राष्टिये समपदा नहीं थै A, 10.2 किलो मीटर B, 10.5 किलो मीटर C, 12.2 किलो मीटर D, 29.2 किलो मीटर इसमें दोस्तो आपका एंसर हो जाएगा C, 12.2 किलो मीटर अब चलते Question number 8 की तरफ Question number 8 है डाकू की अर्थ व्यवस्ता का सबंध है A, संसादन के संग्रहन से B, संसादन के नियोजित दोहन से C, संसादन के विदोहन से D, इनमें से कोई नहीं इसमें दोस्तो आपका एंसर हो जाएगा B, संसादन के विदोहन से अब चलते है Question number 9 Question number 9 है प्रत्वी सम्मे लन प्रत्वी सम्मे रंग किस देश में आयोजित किया गया था A, अमेरिका B, भारत C, जपान D, ब्राजील इसमें दोस्तो आपका एंसर हो जाएगा ब्राजील अब चलते है Question number 10 की तरफ Question number 10 है इन में से कौन परकिर्थिक संसादन नहीं है A, बन B, नदिया C, नगर D, खनीज इसमें दोस्तो आपका एंसर हो जागा C, नगर अब चलते है Question number 11 की तरफ 11 है पंजाब किस परकार के संसादन के मामलों में गरीब है इसमें दोस्तो आपका एंसर हो जाएगा अब चलते है Question number 12 की तरफ Question number 12 है इसमें दोस्तो आपका एंसर हो जाएगा D, 1968 अब चलते है Question number 13 की तरफ Question number 13 है इनमें से कोण नेजी संसादन में सामिल नहीं है A, मकान B, कार C, मंदीर D, साइकिल इसमें दोस्तो आपका एंसर जाएगा मंदीर जो आपका नेजी संसादन नहीं है कोई लोग भी जा सकता है अब चलते Question number 14 की तरफ Question number 14 है संसार का सबसे किमती संसादन कोण है A, पस्षू B, खनीज C, बन D, नदिया इसमें दोस्तो आपका एंसर जाएगा खनीज अब चलते Question number 15 की तरफ Question number 15 है इसमें आपका दोस्तो आपका दोस्तो आपका दोस्तो आपका एंसर हो जाएगा इसमें दोस्तो आपका एंसर हो जाएगा B, संचित अब चलते है Question number 17 की तरफ Question number 17 है स्वामित्व के अधार पर संसादन के कितने परकार होते हैं A, 1, B, 2, C, 3, D, 4 इसमें दोस्तो आपका एंसर हो जाएगा D, 4 अब चलते है Question number 18 की तरफ Question number 18 है संसादन नियोजन के कितने अस्तर होते हैं A, 1, B, 2, C, 3, D, 4 इसमें दोस्तो आपका एंसर हो जाएगा C, 3 Question number 19 है 1992 के प्रिद्वी सम्मेलन में लगबक कितने देशों के राष्टी अधार शामिल होते A है 75 B है 90 C, 170 D है 57 इसमें दोस्तो आपका एंसर हो जाएगा 170 अब चलते है Question number 20 की तरफ Question number 20 है Club of Rome ने किस वर्ष संसादनों को विबेक उप्यों का परस्ताव रखा A, 1978 B, 1958 C, 1968 और D है 1968 इसमें दोस्तो आपका एंसर हो जाएगा C, 1968 अब चलते है Question number 21 की तरफ Bruntland किस दिसके परधान मंतरी रह चुकी है A, भारत B, ब्रिटेन C, नार्वे D, जबान इसमें दोस्तो आपका एंसर हो जाएगा C नार्वे अब चलते है Question number 22 की तरफ Question number 22 है राजस्तान में किस संसाधन की कमी है A, सौर उर्जा B, पौन उर्जा C है जल्द संसाधन D है सभी गलत इसमें दोस्तो आपका एंसर हो जाएगा C जल्द संसाधन की मामले में राजस्तान में कमी है चलते है Question number 23 की तरफ Question number 23 है मच्छलियों के अस्थी तुवको खत्रे में कौन डाल सकता है A, वर्षा जल B, सागर जल C, बांध D, दूसित जल इसमें दोस्तो आपका एंसर हो जागा D, दूसित जल मच्छलियों को खत्रे में डाल सकता है 24 है Question number A small is beautiful नामक पुष्टक के लेखक कवन है A, सुमेशर B, सारी A है सुमेकर B, सुमेशर C, मात्मा गांधी D, अमरत्यसेन इसमें दोस्तो आपका एंसर हो जागा B, सुमेशर अब चलते है Question number 25 की तरफ Question number 25 है भारत का लदाग छेत्र की संसाधन में धनी है A, कोईला B, भुतापिय उर्जा C, सांस्कृतिक बिरासत D, तमब इसमें दोस्तो आपका एंसर हो जागा C, सांस्कृतिक बिरासत अब चलते है Question number 26 की तरफ Question number 26 है किस कमिशन से सतत पसंडिये विकास की अधार्णा प्रस्तूत की A है Ratledge Commission B, Land Commission C, Bruntland Commission D, इनमें से कोई नहीं इसमें दोस्तो आपका एंसर हो जागा C, Bruntland Commission अब चलते है Question number 27 की तरफ Question number 27 है Law S की संसाधन वर्ग में सामिल है A, नविक कराणिया B, आजजायव C, अणविक कराणिया D, मानव क्रित इसमें आपका एंसर हो जागा C, अणविक कराणिया Question number 28 है 1992 प्रित्वी सम्मेलं की सहर में वहात था A, टोकियो D, रियोडी जेनरो C, निवार्क D, दिल्ली इसमें तो आपका एंसर जागा B, रियोडी जेनरो आप चलते question number 29 की तरफ Question number 29 है चीपको आंद्योलन के प्रणता है A, मेघा पाटेकर B, मात्मा गांधी C, संदरलाल बहुगूडा D, संदी पाण्डे इसमें तो आपका एंसर जागा C, संदरलाल बहुगूडा Question number 30 है ज्वारिय उज्या कीस परकार के संसाधन का उधारान है A, नवी करणिये B, अजयव C, मानवक्रित और D है जयव इसमें तो आपका एंसर हो जाएगा A, नवी करणिये अगर यह वीडियो दो अच्छी लगी तो लाइक करे, सस्क्राइब करे और बेल आइकन को प्रेस करे और वीडियो अच्छी लगी तो शेयर करे जय हिंद, जय भारत